नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। देखिए यहाँ पर हम इस वीडियो पे वर्तनी त्रुटि से संबंधित प्रश्नों को कवर करेंगे और ये hindi की क्लास आपकी चल रही है सुबह ग्यारह बजे। सभी लोग टाइम से आ जाया करिए। Good good morning good morning, नमस्ते। चलिए यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न को आपको जवाब देना है, निम्नलिखित शब्दों पर विचार कीजिए। यहाँ पर देखिए बताना है किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध हैं। अति संयुक्त शुद्ध है, दुर्गति, दुर्गति आपका ऐसे नहीं लिखा जाता, दुर्गति आपका इस तरीके से लिखा जाता है। गा में उड़ंती राह होती है ना, दुर्गति ये होता है। तो कहने का मतलब ये तो आपका शुद्ध है और ये आपका शुद्ध है, वन थ्री नीरज भी सही है। तो यहाँ पर लॉक कर देंगे, विकल्प नंबर सी होगा, बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पर राइट आंसर आपका सी होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए बताना है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन करिए। यहाँ पर देखिए शुद्ध क्या होगा, अभ्यस्त शुद्ध पूछा गया, ये तो ये भी आपका अशुद्ध है क्योंकि ये इसका शुद्ध होता है अभ्यस्त होता है, अभ्यस्त होता है, है ना, ता बनता है, ये भी आपका शुद्ध है। अहिल्या का शुद्ध वर्तनी अहल्या होता है, आ हा बनता है, आधा ला और या ये होता है। तो कहने का मतलब ये भी हमारा अशुद्ध है। तत्व, तत्व में भी आपका देखिए तत्व जो लिखा हुआ है इसमें से ऐसे थोड़ा बनता है, महत्व में भी आपका थोड़ा सा ऐसे बनता है। तो कहने का मतलब ये देखा जाए तो ये सभी के सभी अशुद्ध है, इसमें कोई भी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा, ठीक है ना, कोई भी प्रश्न आपका सही नहीं है, ये आंसर प्रश्न जो है गलत आया था। आगे बढ़ते हैं, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए यहाँ पर क्या होगा, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए क्या होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा शूर्पण, शूर्पणखा, ठीक है ना, शूर्पणखा। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका होगा डी नंबर। बाकी सब आपके क्या है, बाकी सब आपके अशुद्ध है। यहाँ पर आंसर आपका जाएगा डी नंबर के साथ। किस शब्द की वर्तनी शुद्ध शुद्ध है, यहाँ पर देखिए बताना है किसकी शुद्ध है। तो देखो यहाँ पर शुद्ध बताना है, तो विकल्प नंबर देखिए यहाँ पर ये पृष्ठ है, ठा होता है, ये तो आपका शुद्ध है, है ना। पर्याप्त भी गलत लिखा हुआ है, पर्याप्त भी गलत लिखा हुआ है, प्रदर्शनी भी गलत लिखा हुआ है। यहाँ पर आपका ब्रज भाषा होगा, है ना, ब्रज भाषा होगा। देखिए प्रदर्शनी आपका इस तरीके से लिखा जाता है, शुद्ध जो होता है वो प्रदर्शनी आपका इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है ना। पर्याप्त जो होता है आपका इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है ना, ये आपका होता है पर्याप्त है। और पृष्ठ में आपका इस तरीके से लिखा जाता है। तो कहने का मतलब यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा, ब्रज भाषा, ये आपका शुद्ध है। यहाँ पर देखिए बताना है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है, तो यहाँ पर आपका होगा आनुषंगिक, यानी यहाँ पर आपका विकल्प नंबर बी नंबर होगा, ठीक है ना, बी नंबर होगा, राइट आंसर आपका होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, शुद्ध वर्तनी का चयन करिए। यहाँ पर देखिए आपको बताना राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर ऋषि होगा, है ना, ऋषि होगा और यहाँ पर ये वाला होगा, विकल्प नंबर आपका ए होगा। आगे बढ़ते हैं, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए आंसर बताना है क्या होगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं शुद्ध का, है ना, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसमें भी कोई शुद्ध नहीं है, है ना, सभी के सभी गलत हैं, सभी के सभी क्या गलत है। ये ये वाले प्रश्न में भी सारे के सारे ऑप्शन क्या थे, गलत थे। आयोग द्वारा यह प्रश्न निरस्त कर दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध शुद्ध है, है ना, यहाँ पर देखिए बताना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो शुद्ध पुण्य तो गलती लिखा हुआ है, उन्नति सब गलत है, है ना, यहाँ पर सभी के सभी गलत है। तो ये ज्योत्सना ये भी गलत है, है ना, ज्योत्सना आपका शुद्ध इस तरीके से लिखा जाता है, देख लो, ज्योत्सना आधा आधा ता आधा सा, है ना, अपी ये होता है ज्योत्सना, ये सही होता है। तो कहने का मतलब इसमें भी कोई ना कोई शुद्ध नहीं है। तो यहाँ पर भी आयोग ने प्रश्न निरस्त कर दिया था। निम्न में से कौन सा शब्द अशुद्ध है, यहाँ पर देखिए बताना है, अशुद्ध बताना है। तो यहाँ पर अशुद्ध आपका पूज्य है ना, पूज्य आपका इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है ना, इस तरीके से लिखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है कौन सा होगा। शुद्ध वर्तनी वाला आपका हो जाएगा अध्ययन, विकल्प नंबर सी होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए बताना शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ग्यारह नंबर में आपका उत्तरदायी, विकल्प नंबर बी होगा। आगे बढ़ते हैं, कौन सा शब्द शुद्ध है, यहाँ पर देखिए बताना है। तो ये यहाँ पर आपका हो जाएगा छियालीस होगा, छियालीस इस तरीके से लिखा जाता है, याद रखिएगा, बड़ी के मंत्रालय में लगती है, छियालीस होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए बताना है कौन सा शब्द शुद्ध है। ये प्रश्न तो कई बार पूछा गया है, है ना, जैसे उज्ज्वल होता है ना, वैसे उज्ज्वलन लिखा हुआ है, बस विकल्प नंबर यहाँ पर ए होगा। वर्तनी की दृष्टि से देखिए यहाँ पर शुद्ध बताना है कौन सा होगा, सिंपल है, ये तो कर लेंगे सभी लोग, है ना, गलत नहीं होना चाहिए। यहाँ पर परीक्षा होता है, बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, देखिए सब वीडियो परीक्षा में पूछे गए थे, काफ़ी सारे प्रश्न आपके वीडियो परीक्षा में बने थे। यहाँ पर देखिए बताना है अशुद्ध शब्द क्या होगा पंद्रह नंबर में, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा प्रमाणिक। प्रमाणिक इस तरीके से लिखा जाता है, शुद्ध देख लीजिए कैसे लिखा जाता है, ये होता है, ये प्रमाणिक आपका क्या है, शुद्ध है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, डी होगा। अशुद्ध देखिए यहाँ पर बताना है अशुद्ध शब्द कौन सा है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा अशुद्ध कौन सा है, यहाँ पर संकट, संकट आपका इस तरीके से लिखा जाता है, संकट आपका इस तरीके से लिखा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सही वर्तनी वाला शब्द बताइए यहाँ पर क्या होगा, तो सही वाला आपका हो गया यहाँ पे शुश्रूषा, ठीक है ना, शुश्रूषा होगा। यहाँ वनरक्षक का पूछा हुआ प्रश्न है। शुद्ध शब्द यहाँ पर बताइए कौन सा होगा, तो यहाँ पे निर्भर होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर डी होगा। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए यहाँ पर क्या होगा उन्नीस नंबर में, तो यहाँ पर आपका होगा मुमूर्षु, विकल्प नंबर यहाँ पर बी होगा। यहाँ पर देखिए बताना है निम्न में वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है बीस नंबर में, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा अध्ययन, विकल्प नंबर यहाँ पर सी होगा।
निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध बताना है, अशुद्ध कौन सा है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ऐतिहासिक, ऐतिहासिक होता है, ऐतिहासिक नहीं होता है, है ना। ये आपका इस तरीके से लिखा रहना चाहिए था, ऐतिहासिक, ठीक है ना, ऐतिहासिक इस तरीके से आपका ये लिखा होना चाहिए था। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्दों को पहचानिए। यहाँ पर क्या होगा बाईस नंबर में, तो यहाँ पर आजीविका होगा। आगे बढ़ते हैं। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है, यहाँ पर देखिए बताना है तेईस नंबर में, तो यहाँ पर स्वतंत्र होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका बी नंबर होगा। तो ये बहुत आसान होते हैं, है ना, वर्तनी वाले। यहाँ पर देखिए आपको बताना है आंसर क्या होगा। चलिए यहाँ पर देखिए चौबीस नंबर में देखिए आंसर देना है, कमेंट करते रहिए और जो लोग बाद में आ रहे हैं लाइक भी कर दीजिए, अति कृपा हो जाएगी आपकी, है ना, क्योंकि देखिए आपके लिए इतनी मेहनत की जा रही है, कोई पैसा तो आपसे लिया नहीं जा रहा है, तो थोड़ा बहुत लाइक एक कर दिया करिए। चलिए, मानव मात्र को गीता के महात्म्य से परिचित होना अनिवार्य है, रेखांकित शब्द को शुद्ध करिए। तो भैया इनको बताना है महात्म्य जो लिखा है इसका क्या होगा, तो इसका क्या होगा, महा महात्म्य। देखिए यहाँ पर आपका आधा ता अगर बना होता तो सही हो जाता, तो यहाँ पर आपका अच्छा शुद्ध पूछा है, शुद्ध लिखा है क्या कहीं देख लेते हैं, आधा ता और आधा माँ कहाँ लिखा हुआ है, अच्छा ये बी नंबर होगा, बी नंबर होगा, है ना, बी नंबर होगा। चलिए बी नंबर होगा, आगे बढ़ते हैं। आजकल अनुशासन के अभाव में विद्यार्थियों में उच्च श्रृंखलता आती है, रेखांकित शब्दों को शुद्ध करिए। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा उच्च श्रृंखलता, है ना, यहाँ पर आपका सी नंबर होगा, सी नंबर वाला सही होगा। आगे बढ़ते हैं, शुद्ध वर्तनी बताना यहाँ पर क्या होगा सत्ताईस नंबर में, सिंपल है आशीर्वाद, बहुत लोग आशीर्वाद नहीं लिख पाते, देख लो कैसे लिखा जाता है। शुद्ध शब्द बताइए यहाँ पर क्या होगा अट्ठाईस नंबर में, तो अभ्यस्त होता है, अभ्यस्त यानी सी नंबर होगा। सही वर्तनी देखो यहाँ पे बताना है, तो यहाँ पर बताते रहिए, कमेंट करते रहिए, कमेंट देख रहे हैं सभी के। श्रृंगार होता है, है ना, एक बार एग्जाम में आया था श्रृंगार इस तरीके से बना दिया था, ये ये श्रृंगार गलत होता है, ये जो श्रृंगार बनता है ये नीचे वाला डंडा नहीं रहता है, यहाँ देख लो, कंफ्यूज नहीं होना है। उस कवित्री की रचना, कविताएं बहुत पसंद मतलब की गई, कवित्री का बताना है, कई बार पूछा गया है, कई बार पूछा गया है, ये होता है कवित्री होता है। प्रधानमंत्री की भाषण श्रुतलिपि उसने उसी समय ले ली, है ना, यहाँ पर देखिए बताना क्या होगा, तो यहाँ पर श्रुतलिपि होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर बी होगा शुद्ध। यहाँ पर देखिए बताना है भग्गू सेठ तो बहुत ही दुष्चरित्र व्यक्ति है, यहाँ पर देखिए बताना है, तो यहाँ पर शुद्ध क्या होगा, यहाँ पर शुद्ध क्या होगा, ए नंबर होगा, बस सिंपल है, ए नंबर वाला सही होगा। शुद्ध शब्द देखिए चुनना है यहाँ पर थर्टी थ्री में, यहाँ पर बड़ा सा, है ना, बड़ा सा होगा, बड़ा सा क्या होगा, सही होगा, योजक चिन्ह लगा हुआ है ना, बड़ा सा।
देखो, हिंदी वर्तनी का महत्वपूर्ण नियम सा, जैसा आदि, अगर ये आते हैं तो योजक चिन्ह का प्रयोग करना चाहिए, जैसे तुम सा राम जैसा, है ना, तुम सा राम जैसा, ये होते हैं। विकल्प नंबर आपका सी होगा। शुद्ध वर्तनी बताइए यहाँ पर चौंतीस में क्या होगा? यहाँ पे आपका शमशान कैसे लिखा जाता है? इस तरीके से, सी नंबर होगा। दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला बताइए क्या होगा, है ना। यहाँ पर देखिए बताना है पैंतीस नंबर में आंसर क्या होगा। पैंतीस नंबर का आंसर बताइए क्या होगा, तो यहाँ पर सच्चिदानंद होगा, विकल्प नंबर सी होगा। देखिए वीडियो परीक्षा में काफ़ी सारे प्रश्न आपके पूछे गए थे वर्तनी के। दिन रात अध्ययन, है ना, यहाँ पर देखिए पहले ही आपको नजर आ गया होगा, अध्ययन में एक और या मतलब ख़त्म कर दिया इन्होंने, अध्ययन इस तरीके से लिखा जाता है। रेखांकित शब्द देखिए यहाँ पर आपका विश्लेषण है और विश्लेषण को आपको बताना है, है ना। बताइए इसका आंसर क्या होगा, शुद्ध वर्तनी बताइए विश्लेषण क्या होगा, तो विश्लेषण का आपका होगा बी नंबर। शुद्ध शब्द बताइए यहाँ पर अड़तीस क्या होगा, तो यहाँ पर आपका होगा उपर्युक्त होगा, विकल्प नंबर डी होगा। शुद्ध वर्तनी वाला बताइए यहाँ पर क्या होगा उनतालीस में, तो यहाँ पर आपका होगा बी नंबर होगा, है ना। काफ़ी आसान है, काफ़ी आसान है, आपको सब दिख रहे होंगे, बस एक बार पढ़ लेंगे ना, रिवाइज कर लेंगे, इससे काफ़ी सारे प्रश्न आपके बन जाते हैं। लेखपाल में भी पूछे गए, अभी आगे मिलेंगे। यहाँ पर देखिए बताना क्या होगा सही वर्तनी, यहाँ पर पृथ्वी, पृथ्वी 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 बी होगा, सी नहीं बी होगा। चलो यहाँ पर बताइए सही वर्तनी बताइए क्या होगा। यूपी ट्रिपल एस सी के पूछे हुए करवा रहे हैं प्रश्न, जितने अब तक पूछे गए हैं। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा, बताइए क्या होगा, यहाँ पर भी बी होगा, कौतूहल होगा। सही वर्तनी बताइए यहाँ पर क्या होगा बयालीस नंबर का, रासायनिक होता है, विकल्प नंबर यहाँ पर भी, क्या बात है, सभी बी जा रहे हैं सही। इसको देखते हैं क्या होगा, सही वर्तनी बताना है आपको फोर्टी थ्री में क्या होगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा अष्ट होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका डी होगा। सही वर्तनी बताइए यहाँ पर फोर्टी फोर क्या होगा, तो यहाँ पर आपका होगा त्रिदोष होगा, है ना, विकल्प नंबर डी होगा। वाक्य एवं वर्तनी शुद्ध देखिए बताइए, श्रृंगार, श्रृंखला, अनुकृति, अनुकृति, है ना, लिखा हुआ है ए नंबर में फर्स्ट और दोनों की वर्तनी शुद्ध है, है ना। श्रृंगार और श्रृंखला, देखिए श्रृंगार और श्रृंखला जो होता है, अगर हम बात करते हैं तो श्रृंगार आपका ऐसे लिखा जाता है, ये है ना, ये लिखा जाता है, ये श्रृंगार होता है। और अगर हम श्रृंखला की बात करते हैं तो श्रृंखला आपका ऐसे लिखा जाता है। तो देखा जाए तो दोनों के दोनों अशुद्ध है। अनुकृत होता है, अनुकृत थोड़ा होता है, इसका शुद्ध ये होता है, अनुकृत होता है। ये अनुकृत लिखा है ना, ये होना चाहिए था अनुकृत, कृति, ये होना चाहिए था। हम्म इसका इधर लिख दिया है, तो इसलिए आपके दोनों के दोनों क्या होंगे, गलत हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर दोनों के दोनों गलत है। देखिए यहाँ पर बताना है शुद्ध शब्द बताना है, यहाँ पर क्या होगा फोर्टी सेवन का, तो यहाँ पर आपका घनिष्ठ हो जाएगा, विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। शुद्ध शब्द देखिए यहाँ पर बताना है क्या होगा फोर्टी एट का, तो यहाँ पे आपका क्या होगा, यहाँ पर आपका औद्योगिक होगा ना, ये वाला आपका शुद्ध होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना शुद्ध शब्द बताइए क्या होगा, तो यहाँ पर आपका रामायण होगा, विकल्प नंबर बी होगा। देखिए यहाँ पर बताना शुद्ध वर्तनी चुनिए, यहाँ पर क्या होगा, तो शुद्ध यहाँ पर आपका हो जाएगा ऊपर लिखित, किस तरीके लिखा जाता है आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका आंसर होगा डी नंबर, डी नंबर होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है, यहाँ पर देखिए बताना है। शुद्ध देखिए राजस्व लेखपाल में पूछा गया था, है ना, तो यहाँ पर प्रतिनिधि होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर ए होगा। चलिए यहाँ पर देखिए बताना है निम्नलिखित वाक्य में मोटे छपे शब्द की शुद्ध वर्तनी बताना है। यहाँ पर जो अत्यधिक लिखा है ना, बहुत आसान पूछा गया था, अत्यधिक आपका शुद्ध होगा, यहाँ पर आंसर आपका ए नंबर होगा। तो चलिए यहाँ पर देखिए आपके 52 प्रश्न थे यूपी ट्रिपल एस सी में जो पूछे गए थे वर्तनी के, वो हमने कवर, कवर कर दिए हैं। एक बार देख लीजिए कितने प्रश्न आपके सही होते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो सभी लोग लाइक शेयर करिएगा। वीडियो देखने दोस्तों धन्यवाद।